Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं apple kheer बनाने जा रही हूँ, तो आप सबके साथ भी शेयर कर रही हूँ। I hope आप सबको पसंद आए। apple kheer बहुत अच्छी बनती है। एप्पल तो लोग ऐसे भी खाते हैं, पर बच्चे ज़्यादातर फ्रूट नहीं खाना पसंद करते हैं। पर अगर खीर बना के दे दिया जाए तो बच्चे बड़े सबको पसंद आती है। तो ये मेरे पास एप्पल कई दिनों से पड़ा हुआ था और खा नहीं रहा था, तो मैं सोची कि खीर बना दूँ। थोड़ा सा इसमें दाग लगा हुआ है, ये ग्रीन वाली जो हरी वाली एप्पल होती है ये वाली है। तो मैं अच्छे से इसका छिलका उतार ली हूँ और अब इसका कद्दूकस कर लूँगी। तो चारों तरफ से गोल गोल ऐसे घुमा के कद्दूकस कर लूँगी, ताकि जो बीच में जो उसके गांठ होते हैं, जो बीज होते हैं, वो ऐसे ही रह जाएगा। तो उसको निकाल दूँगी। और बहुत टेस्टी बनती है और हेल्दी तो होती ही है। तो बच्चों को इस तरह से बना के देना चाहिए और हम बड़ों को भी फ्रूट खाने ही चाहिए, तो फ्रूट भी खाते हैं थोड़ा सा। अगर अलग डिफरेंट बना के खाते हैं तो टेस्ट भी अलग हो जाती है और हम खा भी लेते हैं बहुत प्यार से, बच्चे भी खा लेते हैं। तो सभी एप्पल को इसी तरह से मैं कद्दूकस कर लूँगी और देख सकते हैं इस तरह से बीज का भाग जो है वो छोड़ देते हैं। तो ये देखिए हमने कद्दूकस कर लिया है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करती हूँ। तो इधर मैं कढ़ाई चढ़ा दी हूँ और इसमें थोड़ा सा घी डालूँगी और कुछ काजू बादाम को रोस्ट करूँगी। ऐसे भी रोस्ट कर सकते हैं, पर थोड़ा सा घी डाल के मैं रोस्ट करूँगी। हल्का सा बस कलर चेंज करना है, उतना ही भूनना है। तो एक डेढ़ मिनट के लिए इसको चलाते हुए हल्का सा भून लूँगी। तो देख सकते हैं कि काजू बादाम भुन चुकी है, तो इसे निकाल लेती हूँ और फिर इसी कढ़ाई में एप्पल को भूनूँगी। तो ड्राई फ्रूट निकाल ली हूँ और अब इसमें एप्पल रख दूँगी और गैस का फ्लेम बिल्कुल ही लो कर दी हूँ। लो फ्लेम पर ही इसे पकाना है। फ्लेम अगर हाई रखूँगी तो जल जाएगी एप्पल। तो अब इसमें थोड़ा सा घी और ऐड करूँगी। जो पहले वाला था वो बहुत कम था घी, तो थोड़ा सा आधी चम्मच के लगभग घी और ऐड कर दूँगी और चलाते हुए इसे चार से पाँच मिनट तक भूनूँगी। इसे कम से कम चार से पाँच मिनट तक हमें चलाते हुए पकाना होता है। एप्पल अच्छे से जब पक जाती है तो हमें दूध में डाल के पकाने की ज़रूरत नहीं होती है, हम ऐसे भी मिक्स कर सकते हैं इसे। तो अब ये भुन चुकी है, तो अब निकाल लेती हूँ मैं।
देख सकते हैं कलर भी चेंज हो गई है और अच्छे से पक भी चुकी है तो अब इसे निकाल लेती हूँ। तो एप्पल मैं निकाल चुकी हूँ और इसी कढ़ाई में मैं एक लीटर दूध फुल क्रीम वाली ली हूँ और ये बॉयल किया हुआ दूध है। मैं मॉर्निंग में ली थी तो उसे बॉयल कर ली थी। तो अब इसे चलाते हुए मैं इस दूध को आधा कर दूँगी। एक लीटर है यानी आधा लीटर कर देना है। जब इस तरह से हम खीर बनाते हैं तो बहुत टेस्टी बनती है। तो देख सकते हैं दूध जो है ना हमारी गाढ़ी हो गई है। तो अब इसमें एक चम्मच मैं चीनी ऐड कर रही हूँ। एप्पल मीठी होती ही है और दूध भी मीठी होती है। जब गाढ़ी हो जाती है दूध तब तो और मीठी हो जाती है, पर थोड़ा सा शुगर ऐड करेंगे ताकि टेस्टी लगे खीर। अगर आप शुगर नहीं डालना चाहते तो आप ना भी डालें, क्योंकि मीठी तो होती ही है एप्पल, पर मैं थोड़ा सा शुगर ली हूँ। और अब दूध हो चुकी है गाढ़ी तो बस अब इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दी हूँ, क्योंकि गर्म दूध में जब एप्पल डालूँगी ना तो ये फट जाएगी, तो थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। तो तीन चार मिनट के लिए ठंडा होने दिए। जब दूध थोड़ा सा लो टेम्परेचर पे आई है तब मैं एप्पल ऐड करूँगी और गैस फिर ऑन कर दी हूँ और बिल्कुल ही लो फ्लेम पे इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए हमें चलाते हुए इसको मिक्स करना है। पक तो चुकी है ये पहले से ही, बस इसको थोड़ा सा मिक्स करना है इसमें। अब इसमें मैं थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स ऐड करूँगी। तो यहाँ पे किशमिश ली हूँ और थोड़ी सी काजू और बादाम रखूँगी जो रोस्ट की थी और थोड़ी सी बचा लूँगी गार्निशिंग के लिए। तो ये गाढ़ी हो चुकी है। अब इसे मैं एक बाउल में निकाल के ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। ठंडी ठंडी खीर बहुत अच्छी लगती है खाने में भी। और देखिए आधे घंटे के लिए हमने इसको ठंडा होने के लिए रख दिया था, तो देख सकते हैं कलर भी बिल्कुल चेंज हो गई है और देख सकते हैं और गाढ़ी हो गई है। तो चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा वीडियो को। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।